Hello student, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good evening, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके कंफर्म करेंगे कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। तो बच्चा आपको पता है आपके mts के एग्जाम लगातार हो रहे थे, अब आपके दूसरे जो आपके बेसिकली सेशन वाले भी एग्जाम शुरू हो जाएंगे। आपके जितने भी science में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किस किस चैप्टर से बने हैं, पूरी मैंने कोशिश की है कि आपके वो सारे के सारे क्वेश्चन मैं एक ही इस क्लास में आपके समराइज कर सकूं। सो प्लीज़ यदि ये क्लास आप सबको अच्छी लग रही हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, जो भी बच्चे नए आए हैं। और अड्डा 247 की एप्लीकेशन को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नाम के साथ लिंक है वहीं से आप लोग डाउनलोड करेंगे, ठीक है। तो चलिए बच्चा क्लास को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि हमारी क्लास का आज का आपका पहला क्वेश्चन क्या रहेगा। जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हैं या जो भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं वो सब मैंने इस क्लास में आपके कवर किए हैं। पहला क्वेश्चन है कि यदि आपके खाने के अंदर प्रोटीन की कमी है तो इनमें से कौन सी बीमारी आपको हो सकती है। यदि आपके खाने में प्रोटीन की कमी है तो इनमें से कौन सी बीमारी आपको हो सकती है? तो आपकी कावाशियोरकर और मैरास्मस दोनों ही किससे? आपकी प्रोटीन की कमी से होने वाले रोग हैं। ये बीमारी अधिकतर आपकी 2 से 5 साल के बच्चों के बीच में देखी जाती है। इस बीमारी में यदि मैं आपसे बात करूं तो आपके जो बच्चे होते हैं इनके सर के बाल नहीं होते और इनकी जो पसलियां होती हैं, एक एक पसलियां दिख रही होती हैं, पेट फूला हुआ होता है और हाथ पैर बिल्कुल पतले पतले होते हैं, चेहरे पर बहुत ज्यादा झुर्रियां पड़ जाती हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं कि ये बच्चे आपके बेसिकली किसका, कुपोषण का शिकार है। तो ये आपके मैरास्मस और कावाशियोरकर दोनों बीमारी आपकी किससे होती है? बेसिकली प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी है। अगला क्वेश्चन है कि बीसीजी के टीके में सी शब्द की फुल फॉर्म क्या रहेगा, बताइए। बीसीजी के टीके में सी शब्द से क्या अभिप्राय है, बताइए। बीसीजी के टीके में सी शब्द से क्या अभिप्राय है? तो बीसीजी के टीके की full form Bacillus Calmette Guerin. यहां पर आप लोग साफ साफ देख सकते हो कि सी की फुल फॉर्म क्या होगी, कैलिमेट रहेगी। ये बच्चा, ये जो आपका बेसिकली वैक्सीन है, ये छोटे बच्चों में आपने देखा होगा आपके हाथ पर भी ऐसे एक बड़ा सा निशान होगा, तो ये छोटे बच्चों को आपको लगाया जाता है और जिसका निशान आपका लगभग उम्र भर रहता है। अभी तो आपकी ऐसी वैक्सीन आनी शुरू हो गई है कि जो आपका, जिसमें आपका निशान नहीं बचता, और ये वैक्सीन आपकी बच्चों को टीबी से बता, बचाती है। टीबी यदि पूछा जाए टीबी किससे होने वाली बीमारी है, तो टीबी आपकी एक बैक्टीरियल डिजीज है और किस बैक्टीरिया से होती है ये आपकी माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है जी, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नाम के बैक्टीरिया से ये बीमारी आपकी होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका, एलर्जी के कारण निम्नलिखित में से कौन सा रोग होता है, बताइए। इनमें से कौन सी बीमारी है जो आपकी एलर्जिक बीमारियों में या एलर्जिक डिजीज में आपकी काउंट हो सकती है? तो यहाँ पर देखो अस्थमा, अस्थमा क्या है, हालांकि आपकी एक फंजाई से होने वाली बीमारी है, एक फंगस से होने वाली बीमारी है, और किस फंगस से, एस्प्रीगेलस फ्यूमेगेटिस, ठीक है, एस्प्रीगेलस फ्यूमेगेटिस फंजाई से ये बीमारी होती है। ये फंजाई, ये फंगस आपके बेसिकली गले में यानी कि आपके ट्रैकिया में जाकर ये जम जाती है, जिससे आपको सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, बहुत सारी चीजों से एलर्जी होनी शुरू हो जाती है, इसलिए हम इसको एलर्जिक डिजीज में काउंट कर सकते हैं। विटामिन सी, विटामिन डी और विटामिन ई की कमी के कारण इनमें से कौन सा रोग होता है, यानी कौन सा रोंगली मैच है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, बताइए कौन सा रोंगली मैच है। तो विटामिन सी की कमी से क्या स्कर्वी रोग होता है? यस, जिससे आपके मसूड़ों से खून आना शुरू हो जाता है। क्या विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है? यस, जिसमें आपके पैरों की हड्डियां मुड़ना शुरू हो जाती हैं। क्या विटामिन ई की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस होता है? तो नहीं, विटामिन ई की कमी से मेल और फीमेल दोनों में ही इनफर्टिलिटी होती है, दोनों में ही इनफर्टिलिटी होती है, ठीक है। लेकिन नाइट ब्लाइंडनेस किससे होता है? विटामिन ए की कमी से। नाइट ब्लाइंडनेस किससे होता है आपका? विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका क्या रहेगा। किस हार्मोन को इमरजेंसी हार्मोन कहा जाता है? इनमें से किस हार्मोन को इमरजेंसी हार्मोन कहा जाता है? मैम कल आया था ये क्वेश्चन, बताइए जी। इनमें से किस हार्मोन को emergency hormone, three F hormone, do और डाई हार्मोन, इमरजेंसी हार्मोन, ये फोर एस हार्मोन, ये सारे एक के ही नाम है एड्रीनालाइन को। इसको बनाती कौन है आपकी? एड्रीनल ग्लैंड बनाती है, जो आपकी किडनी के ऊपर पाई जाती है। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखते हैं। मरकरी, कैडमियम, नाइट्रेट आयन और फ्लोराइड आयन के कारण कौन कौन सी बीमारी होती है, यानी कौन सा आपका इनकरेक्ट मैच है? इनमें से कौन सा आपका इनकरेक्ट मैच है बताइए। तो सिंपल सी बात है, क्या मरकरी की, यदि आपके खाने के अंदर मरकरी की अमाउंट बढ़ जाए तो क्या आपको मिनीमाटा रोग हो सकता है? यस। यदि आपके खाने में कैडमियम की अमाउंट बढ़ जाए तो क्या आपको कैडमियम, क्या आपको इटाई इटाई बीमारी होगी? यस। क्या आपके खाने में नाइट्रेट अमाउंट की बढ़ अमाउंट बढ़ जाए तो क्या आप लोगों को ब्लू बेबी सिंड्रोम होगा? तो इसका आंसर भी होगा यस। लेकिन यदि आपके खाने के अंदर फ्लोराइड आयन बढ़ जाए तो उससे आपके डाइजेशन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। फ्लोराइड आयन आपके दांतों के गिरने का कारण हो सकता है। यदि मैं आपसे मरकरी और कैडमियम की बात करूं, यानी कि मिनीमाटा और आपसे इटाई इटाई डिजीज की बात करूं, तो मिनीमाटा डिजीज में आपके बेसिकली हाथ का सेक्शन आप यहां पर देख सकते हो, इस तरह से मुड़ना शुरू हो जाता है, और इटाई इटाई में आपका पूरा शरीर ही मुड़ना शुरू हो जाता है, और इसमें आपके बेसिकली जॉइंट्स वाला सेक्शन मुड़ना शुरू हो जाता है। वह उम्र क्या होती है जब किसी महिला को लास्ट टाइम मेंस्ट्रुअल साइकिल आपका रिपीट होता है? बताइए, किसी भी महिला की वह उम्र क्या होती है जब किसी महिला को last time menstrual cycle repeat होता है? तो ये आपकी उम्र होती है 45 से 55 साल। किसी भी फीमेल को जब last time menstrual cycle repeat होता है उस टर्म को हम लोग बोलते हैं मीनोपोज, और जब फर्स्ट टाइम होता है उसको हम बोलते हैं मेनार्क। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका क्या रहेगा। डीपीटी की वैक्सीन इनमें से किस बीमारी को ठीक करने के लिए या किस बीमारी से बचने के लिए दी जाती है? डीपीटी की वैक्सीन आपकी बच्चों को दी जाती है और उम्र भी मैं आपको बता देती हूँ, ये आपकी दो डोज में दी जाती है। ओके, पहली बात तो यहाँ पर आपको डीपीटी की फुल फॉर्म बहुत सारे बच्चों को गलत याद रहेगी। फुल फॉर्म होती है डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टिटनेस, निमोनिया नहीं होता, डिप्थीरिया पर्ट्यूसिस टिटनेस। और पर्ट्यूसिस को हम लोग बहुत बार वूपिंग कफ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वूपिंग कफ बोलते हैं। ये वैक्सीन आपकी पहली डोज 16 से 24 महीने के बीच में और दूसरी डोज 5 से 6 साल के बीच में लगाई जाती है। 0.5 एम एल इसकी आपकी डोज दी जाती है बच्चों को। चलिए जी अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारे शरीर में वो कौन सा विटामिन है जो ब्लड क्लोटिंग में मदद करता है या हमारे शरीर के अंदर ब्लड वेसल्स को फटने से रोकता है? वो कौन सा विटामिन है हमारे शरीर में जो ब्लड क्लोटिंग में मदद करता है? तो कौन सा विटामिन है आपका? विटामिन के। कौन सा विटामिन है आपका? विटामिन के। ठीक है, विटामिन के की यदि मैं आपसे बात करूं तो विटामिन के का केमिकल नेम आपका क्या होता है? फाइलोक्विनाइन होता है। क्या होता है बच्चा आपका? फाइलोक्विनाइन। ठीक है, विटामिन ई की यदि मैं आपसे बात करूं, विटामिन ई का केमिकल नेम आपका क्या होता है? टोकोफेरोल। क्या होता है बच्चा? टोकोफेरोल। विटामिन सी का केमिकल नेम क्या होता है आपका? एस्कोर्बिक एसिड। और विटामिन ए का केमिकल नेम आपका क्या होता है? रेटिनोल। ओके, विटामिन से क्वेश्चन आ ही रहे हैं आपके एग्जाम में, सो प्लीज आप लोग ये सारे क्वेश्चन जरूर कवर करके जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा? इनमें से किसकी कमी से जीरोफ्थैल्मिया नामक बीमारी हो सकती है? इनमें से किस विटामिन की कमी से जीरोफ्थैल्मिया नामक बीमारी हो सकती है? बताइए। तो जीरोफ्थैल्मिया किस विटामिन की कमी से होता है आपका? विटामिन ए की कमी से। ठीक है, जीरोफ्थैल्मिया इस बीमारी में इंसान की आंखों में आंसू नहीं आते और ये बेसिकली आपका क्या, विटामिन ए की कमी से होने वाला एक रोग है। विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस, जिसमें सूरज ढलने के बाद इंसान को दिखाई देना बंद हो जाता है, जीरोफ्थैल्मिया और आपका केराटोमलेशिया, तीनों बीमारी आपकी विटामिन ए की कमी से होती है। H one N one virus प्राय किस बीमारी के संदर्भ में दिया जाता है या फिर H one N one virus के कारण इनमें से कौन सी बीमारी हो सकती है? H one N one virus के कारण इनमें से कौन सी बीमारी हो सकती है बताइए।
H one N one virus के कारण इनमें से कौन सी बीमारी हो सकती है? तो H one N one virus के कारण कौन सी बीमारी होती है? Swine flu, AIDS, bird flu and dengue, ये तीनों ही आपके किससे? वायरस से होने वाली बीमारी है। ठीक है, पीडीएफ आपका लिंक करा दिया जाएगा। पायरिया से प्रभावित होने वाले मानव शरीर के अंग इनमें से कौन से हैं? यानी कि पायरिया एक बीमारी है जो हमारे शरीर में किस ऑर्गन को अफेक्ट करती है? तो पायरिया बेसिकली किसको अफेक्ट करती है? आपके टीथ एंड गम्स को। ठीक है, हमारे शरीर में दांत और मसूड़ों को ये आपके अफेक्ट करती है। ओके, इस तरह के दांत और मसूड़े आपके होने शुरू हो जाते हैं। मुख्य रूप से शरीर के निम्नलिखित में से किस प्रणाली पर एचआईवी का हमला होता है? यानी एचआईवी का जो वायरस है, एचआईवी की फुल फॉर्म भी आप लोग याद रखेंगे, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, ये हमारे शरीर में डब्ल्यूबीसी पर अफेक्ट करता है। डब्ल्यूबीसी हमारे शरीर में क्या कार्य करते हैं? हमारी बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। तो बेसिकली जो एचआईवी का वायरस है ये डब्ल्यूबीसी पर अफेक्ट करता है और हमारे शरीर की इम्यूनिटी को अफेक्ट करता है, इम्यूनिटी को कम करना शुरू कर देता है। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? यानी इनमें से किसके अंदर विटामिन सी सबसे ज्यादा पाया जाता है? इनमें से किसके अंदर विटामिन सी सबसे ज्यादा पाया जाता है बताइए। इनमें से किसके अंदर सबसे ज्यादा विटामिन सी पाया जाता है? तो किसके अंदर? ऑरेंज के अंदर। किसके अंदर? ऑरेंज के अंदर पाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या होता है बताइए। डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या होता है? डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या होता है बताइए। तो डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या होता है? टू फाइट अगेंस्ट इन्फेक्शन, बीमारियों से लड़ने में, हमारे शरीर की बीमारियों से लड़ने में मदद करती हैं आपकी डब्ल्यूबीसी। चलिए, वेरियोला वायरस के कारण इनमें से कौन सी बीमारी हो सकती है? वेरियोला वायरस के कारण इनमें से कौन सी बीमारी हो सकती है बताइए। वेरियोला वायरस के कारण इनमें से कौन सी बीमारी आपकी हो सकती है? तो स्मॉल पॉक्स यानी कि जो आपकी छोटी माता है ये वेरियोला वायरस से होने वाली बीमारी है। रिकेट्स किसकी कमी से होता है? रिकेट्स किस विटामिन की कमी से होता है बताइए। तो रिकेट्स किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन डी की कमी से आपका क्या होता है भाई? रिकेट्स होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा? निम्नलिखित में से कौन एक संचारी रोग यानी कम्युनिकेबल डिजीज इनमें से कौन सी है बताइए। इनमें से कौन सी आपकी एक कम्युनिकेबल डिजीज है? इनमें से कौन आपकी एक कम्युनिकेबल डिजीज है? तो हालांकि कम्युनिकेबल इनमें से अस्थमा भी है, लेकिन मेजल्स आपकी एक वायरस से होने वाली बीमारी है और जो वायरस से बीमारी होती है वो आपकी ज्यादा कम्युनिकेबल होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मलेरिया इज कोज्ड, मलेरिया इनमें से किससे, किसके कारण होता है? ऑप्शंस हैं आपके प्रोटोजोआ, वायरस, बैक्टीरिया या फंजाई। बताइए जी।
तो मलेरिया आपका बेसिकली प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी है और किस प्रोटोजोआ से होता है? प्लाज्मोडियम। ये किस प्रोटोजोआ से होता है आपका? प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ से होता है। और बेसिकली इस प्रोटोजोआ को कैरी करती है अपने अंदर फीमेल एनफिलीज। फीमेल एनफिलीज इस मोस इस प्रोटोजोआ को अपने अंदर कैरी करती हैं। यदि ये आपको काट ले तो आपको मलेरिया होने के चांसेस पूरे पूरे हैं। एथलीट फुट इनमें से किसके कारण होता है बताइए, बताइए जी, एथलीट फुट इनमें से किसके कारण होता है? तो एथलीट फुट किससे होने वाली बीमारी है? एक फंगस से होने वाली बीमारी है। इसमें इंसान के दोनों पैरों पर स्वेलिंग आनी शुरू हो जाती है और कुछ इस तरह से रैशेज पड़ने शुरू हो जाते हैं पैरों पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका, निम्नलिखित में से कौन सी एक वंशानुगत बीमारी है? बताइए, निम्नलिखित में से कौन सी आपकी एक वंशानुगत बीमारी है? इनमें से कौन सी आपकी एक जेनेटिक डिजीज है? तो जेनेटिक डिजीज कौन सी है आपकी? हीमोफीलिया। हीमोफीलिया भी आपका दो तरह का होता है, haemophilia A and haemophilia B. और यहाँ पर यदि मैं आपसे बात करूं हीमोफीलिया ए, यदि आपके अंदर फैक्टर एट एब्सेंट है तो हीमोफीलिया ए, और यदि फैक्टर नाइन एब्सेंट है तो हीमोफीलिया बी होगा। रिंग वॉर्म इनमें से किसके कारण होता है बताइए? रिंग वॉर्म इनमें से किसके कारण होता है? तो रिंग वॉर्म आपका बेसिकली फंगस से होने वाली बीमारी है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, dengue is caused by the, dengue इनमें से किसके कारण होता है? डेंगू इनमें से किसके कारण होता है बताइए? बहुत अच्छा गया तो अच्छा है भाई, बहुत इजी ही आ रहा है पेपर, हमें पता है। तो डेंगू किसके कारण होने वाली बीमारी है? वायरस के कारण। और किस मच्छर के काटने से होता है? Female Aedes aegypti. Female Aedes aegypti mosquito यदि आपको काट ले तो आपको क्या हो जाएगा? आपको डेंगू हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका, इन्फ्लुएंजा इनमें से किसके कारण होता है? इन्फ्लुएंजा किसके कारण होने वाली बीमारी है? तो इन्फ्लुएंजा किसके कारण होने वाली बीमारी है आपकी? इन्फ्लुएंजा वायरस से होने वाली बीमारी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका, किस विटामिन को सौंदर्य विटामिन कहा जाता है?
किस विटामिन को आपका सौंदर्य विटामिन कहा जाता है? तो इनमें से हम किस विटामिन को सौंदर्य विटामिन बोलते हैं? विटामिन ई को हम लोग सौंदर्य विटामिन बोलते हैं, ठीक है। विटामिन ई का केमिकल नेम क्या होता है? टोकोफेरोल। याद रखना आपका एक क्वेश्चन केमिकल नेम और विटामिन डिजीज से पूछा ही जा रहा है, ये आपका फैक्ट है बिल्कुल। किस विटामिन से रुधिर का थक्का जमने में मदद मिलती है? जब आपको चोट लगती है तो कुछ समय के बाद ही आपके ब्लड की क्लोटिंग होनी शुरू हो जाती है, तो कौन सा विटामिन है जो ब्लड क्लोटिंग में मदद करता है? तो विटामिन के है हमारे शरीर में जो कि ब्लड क्लोटिंग में मदद करता है। Chemical name phylloquinone, okay, chemical name क्या होता है आपका? फाइलोक्विनाइन। सेल का सेल नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? आपको पता है कुछ क्वेश्चन आपके साइटोलॉजी से पूछे जा रहे हैं। तो सेल बेसिकली किसने दिया था आपका? रॉबर्ट हुक ने सोलह में कोशिका की खोज की थी। और एवी ल्यूवेन होक ने, एवी ल्यूवेन होक ने किस चीज की खोज की थी? लिविंग सेल्स की, जीवित कोशिकाओं की, बैक्टीरिया की, स्पर्म सेल्स की, आरबीसी की, प्रोटोजोआ की, इन सब की खोज की थी एवी ल्यूवेन होक साहब ने। ब्राउन ने, फ्लेमिंग ने क्या किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने आपके किस चीज की खोज की थी? बेसिकली आपकी पेनिसिलिन की खोज की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका, कोशिका में राइबोसोम्स की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य नहीं होगा? तो राइबोसोम्स का काम होता है हमारी कोशिकाओं में प्रोटीन बनाने का, और यदि राइबोसोम्स नहीं होंगे तो हमारी कोशिकाओं में प्रोटीन नहीं बनेगा। कोशिका का ऊर्जा घर किसको कहा जाता है बताइए? कोशिका का ऊर्जा घर हम लोग किसको बोलते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को, क्योंकि सेल्युलर रेस्पिरेशन, कोशिकीय श्वसन यहीं पर होता है, इसीलिए हम इसको माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा घर बोलते हैं। और साथ ही साथ एटीपी भी बनती है। एटीपी को हम लोग कोशिका की ऊर्जा मुद्रा बोलते हैं, एनर्जी करेंसी ऑफ सेल बोलते हैं। फुल फॉर्म होती है एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका क्या रहेगा भाई, निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा कोशिकांग है? निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा कोशिकांग है बताइए? निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा कोशिकांग है? तो इनमें से आपका सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा है भाई? आपके प्लास्टिड्स हैं। कौन सा है आपका? प्लास्टिड्स है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण कहलाता है, यानी प्लांट सेल के ऊपर सबसे ऊपर वाली लेयर कौन सी होती है? प्लांट सेल के अंदर रिंगवॉर्म बेटा दाद, जो आपको ऐसे सर्कुलर टाइप में बन जाता है कहीं पर भी बॉडी में, सबसे ऊपर प्लांट सेल में सबसे ऊपर होती है सेल वॉल यानी कि कोशिका भित्ति, और कोशिका झिल्ली जो होती है वो आपकी दोनों में ही पाई जाती है, प्लांट सेल में भी और आपकी किसमें, एनिमल सेल के अंदर भी। चलिए, कोशिका द्रव्य में उपस्थित महीन शाखित झिल्लीदार और अनियमित नलिकाओं का घना जाल कहलाता है। ये आपका न्यूक्लियस है और ये आपकी सेल मेम्ब्रेन है। न्यूक्लियस से लेकर सेल मेम्ब्रेन तक आपकी इस कोशिका झिल्ली तक बहुत पतली पतली नलिकाएं पाई जाती हैं। ये पूरा जाल होता है, इसको हम लोग बोलते हैं ई आर।
एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या अंतःप्राद्रव्यी जालिका जो दो तरह की होती है, S E R and R E R. R E R rough endoplasmic reticulum, क्योंकि इसमें राइबोज पाए जाते हैं इसीलिए रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। S E R smooth endoplasmic reticulum, क्योंकि ये लिपिड्स की बनी हुई होती है इसीलिए इसका नाम एस ई आर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका, प्रोटीन निर्माण का सक्रिय स्थल, हमारी कोशिका में प्रोटीन कहां पर बनता है? तो हमारी कोशिका में प्रोटीन कहां पर बनता है? राइबोसोम्स में बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा फास्ट रखते हैं भाई। कौन सा कोशिकांग केवल पादप कोशिकाओं में ही पाया जाता है? तो आपका बेसिकली प्लास्टिड्स, सेल वॉल और रिक्तिकाएं तीनों ही आपके पाए जाते हैं, सिर्फ प्लांट सेल में, एनिमल सेल में नहीं पाए जाते। पत्तियों का हरा रंग क्यों होता है बताइए? पत्तियों का हरा रंग इनमें से किसके कारण होता है? तो पत्तियों का हरा रंग होता है आपका क्रोमोप्लास्ट के कारण, सॉरी क्लोरोप्लास्ट के कारण। यदि हरे रंग का क्वेश्चन पूछा जाए तो क्लोरोप्लास्ट, इसके अलावा लाल, नीला, पीला इन सब के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है क्रोमोप्लास्ट, और सफेद और भूरे रंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है आपका कौन भाई? आपका ल्यूकोप्लास्ट। जैसे कि जड़ के अंदर पूछा जाए तो आपका आंसर होगा क्या? ल्यूकोप्लास्ट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोशिका की आत्म हत्या की थैली या आत्मघाती थैली किसको बोलते हैं? कोशिका की आत्मघाती थैली हम इनमें से किसको बोलते हैं बताइए? कोशिका की आत्मघाती थैली हम किसको बोलते हैं? लाइसोसोम्स को बोलते हैं, क्योंकि इसके अंदर हाइड्रोलिटिक एंजाइम पाया जाता है और इस हाइड्रोलिटिक एंजाइम का नेचर होता है आपका एसिडिक। अपने एसिडिक नेचर के कारण ही कोशिका के अंदर छोटे मोटे जर्म्स को या बैक्टीरिया को ये मार देता है, जिस वजह से हम इसको क्या बोलते हैं? सुसाइडल बैग ऑफ सेल बोलते हैं। स्कर्वी रोग, इनमें से स्कर्वी रोग किसकी कमी से होता है? तो स्कर्वी रोग किसकी कमी से होने वाली बीमारी है आपकी? विटामिन सी की कमी से। प्रोटीन की खोज किसके द्वारा की गई थी? यदि पूछा जाए विटामिन्स की खोज किसके द्वारा की गई थी तो कैशमियर फंक। प्रोटीन की खोज की थी बर्जीलियस ने। और प्रोटीन आपका बना होता है कायरल कार्बन से, जहां पर आपके कार्बन के चारों जगह आपके अलग अलग ग्रुप लगे हों, ऐसे कार्बन को हम लोग कायरल कार्बन बोलते हैं। तो इसकी खोज की थी आपके प्रोटीन के स्ट्रक्चर फॉर्मूले की खोज की थी पोलिंग ने। रॉबर्ट हुक ने 1665 में किसकी खोज की थी? आपकी कोशिका की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका क्या रहेगा, कौन से विटामिन मानव के शरीर में संग्रहित नहीं होते हैं? कौन से विटामिन मानव के शरीर में स्टोर नहीं हो सकते? तो विटामिन बी और सी। यदि विटामिन की बात की जाए तो दो तरह के होते हैं, fat soluble and water soluble. Fat soluble को याद करने की ट्रिक है कीड़ा। क्या है बच्चा आपकी? कीड़ा, यानी विटामिन की, विटा, vitamin K, vitamin E, vitamin D and vitamin A आपके फैट सोल्यूबल हैं, वसा में घुलने वाले हैं, और बी और सी पानी में घुलने वाले हैं। शराब पीने के बाद इंसान के अंदर किस विटामिन की कमी आ जाती है? तो विटामिन बी और सी की कमी हो जाती है, क्योंकि शराब पीने के बाद बार बार आपको यूरिन जाना पड़ता है जिसमें वाटर होता है, तो आपके शरीर में विटामिन बी और सी की कमी आ सकती है। निम्नलिखित में से कौन से विटामिन आंत के जीवाणुओं द्वारा बनाए जाते हैं? निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन से विटामिन आंत के जीवाणुओं द्वारा बनाए जाते हैं? तो विटामिन के और बी ट्वेल्व है जो कि आपके आंत के जीवाणुओं द्वारा बनाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? सूर्य की किरणों से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है बताइए। तो सूर्य की किरणों से आपको कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? विटामिन डी, ठीक है। हालांकि सूर्य की किरणों से नहीं, जो भी हम खाना खाते हैं उसमें जो भी विटामिन डी के रिच सोर्सेज होते हैं उन्हीं से हमको विटामिन डी प्राप्त होता है। लेकिन ये इकलौता ऐसा विटामिन है कि यदि आपके शरीर पर धूप नहीं पड़ेगी तो ये आपका एक्टिव नहीं होगा, ये आपका डेड रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका क्या रहेगा। कौन सा विटामिन हमारे शरीर में सबसे अधिक तेजी से बनता है? कौन सा विटामिन हमारे शरीर में सबसे अधिक तेजी से बनता है? तो विटामिन डी जो है ये हमारे शरीर में सबसे अधिक तेजी से बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका क्या रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक एक विटामिन नहीं है? इनमें से कौन सा आपका एक विटामिन नहीं है बताइए। तो कौन सा यौगिक आपका एक विटामिन नहीं है? नियासिन आपका विटामिन बी थ्री का नाम, रा, राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू का नाम, पायरोडॉक्सिन विटामिन बी सिक्स का नाम, बट थायरोक्सिन, थायरोक्सिन जो है ये तो आपका एक हार्मोन है और जिसे कौन बनाती है हमारे शरीर में? आपकी बेसिकली थायराइड ग्लैंड बनाती है। तो ये आपका कोई विटामिन का नेम यहाँ पर नहीं है। ये सारे विटामिन और उनकी कमी से होने वाले रोग और उन सबके केमिकल नेम एक बार स्क्रीनशॉट जरूर लेंगे क्योंकि एग्जाम में ये स्क्रीनशॉट आपके बहुत काम आएगा, मतलब याद करके काम आएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत है? यानी इनमें से किसके अंदर विटामिन ए सबसे ज्यादा पाया जाता है? तो मैंगो के अंदर, आम के अंदर आपका विटामिन ए सबसे ज्यादा पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, गोल्डन चावल में कौन सा विटामिन पाया जाता है बताइए। गोल्डन चावल में कौन सा विटामिन आपका पाया जाता है? Vitamin A. और यदि पूछा जाए कि कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट हैं जो हमारी बॉडी के लिए अच्छे हैं और जो आपके विटामिन गोल्डन चावल में पाए जाते हैं, तो ओमेगा थ्री और विटामिन ए आपके पाए जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका, किस विटामिन को हार्मोनल विटामिन कहा जाता है? किस विटामिन को हार्मोनल विटामिन कहा जाता है बताइए। तो हमारे शरीर में जो विटामिन डी होता है इसको हम लोग हार्मोनल विटामिन बोलते हैं। ये हमारे शरीर में बहुत सारे हार्मोन बनाने में मदद करता है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, घाव भरने में कौन सा विटामिन सहायक है? बताइए, हमारे शरीर में घाव भरने में इनमें से कौन सा विटामिन मदद करता है? तो आपका विटामिन सी घाव भरने में मदद करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस विटामिन की कमी के कारण रिकेट्स नामक रोग होता है? किस विटामिन की कमी के कारण रिकेट्स नामक रोग होता है? बताइए। तो इनमें से किस विटामिन की कमी के कारण रिकेट्स नामक आपका रोग होता है? विटामिन डी की कमी के कारण आपको रिकेट्स रोग हो सकता है। खट्टे फलों के अंदर कौन सा विटामिन सबसे ज्यादा पाया जाता है? खट्टे फलों के अंदर कौन सा विटामिन सबसे ज्यादा पाया जाता है? बताइए भाई। लाइक का रेशो बड़ा कम है क्लास में यार, जिन बच्चों ने लाइक नहीं किया है एक बार लाइक करेंगे क्लास को। तो खट्टे फलों के अंदर कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन सी पाया जाता है। केमिकल नेम आपका एस्कोर्बिक एसिड। इसकी कमी से होने वाली बीमारी आपकी कौन सी है? स्कर्वी, जिससे आपके मसूड़ों से खून आना शुरू हो जाता है। विटामिन ए का केमिकल नेम बार बार रिपीट करा रही हूं मैं आपको, डेली रिपीट कराती हूँ, रेटिनोल। कमी से होने वाली बीमारी नाइट ब्लाइंडनेस, जीरोफ्थैल्मिया और केराटोमलाशिया। विटामिन डी का केमिकल नेम होता है आपका कैल्सीफेरोल। क्या होता है आपका? कैल्सीफेरोल। कमी से होने वाली बीमारी रिकेट्स, ऑस्टियोपोरोसिस जिसके इलाज के लिए स्ट्रोंशियम का इस्तेमाल करते हैं, ऑस्टियोमलाशिया, ठीक है, जिसमें हड्डियों की डेंसिटी वीक होनी शुरू हो जाती है। विटामिन ई का केमिकल नेम आपका क्या होता है? टोकोफेरोल, और जिसकी कमी से मेल और फीमेल दोनों में ही इनफर्टिलिटी आ सकती है, और इसी को हम लोग आपका ब्यूटी विटामिन के नाम से जानते हैं। इसी को बच्चा हम लोग आपका क्या ब्यूटी विटामिन के नाम से जानते हैं, ठीक है, ओके जी। तो देखो बच्चा, ये आपके अब तक जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, जहां से आपके क्वेश्चन पूछे जाने के पूरे चांसेस हैं, वो क्वेश्चन मैंने आज की क्लास में आपको कवर कराए हैं। सो प्लीज एक बार जिन्होंने लाइक ना किया हो लाइक जरूर कर देना। इसका आपको बेसिकली पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगी। अब लास्ट में यदि आप लोग बच्चा मुझसे पेड कोर्सेज से जुड़ना चाहते हैं, इसी तरह की इंटरेक्टिव क्लासेस आप लोग लंबे समय तक चाहते हैं, अड्डा 247 आप लोग वेबसाइट को विजिट करेंगे। यहाँ पर ऑल कोर्स में आप लोग थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे और आप लोग SSC में जाकर mts सेलेक्ट करेंगे। तो ये आपका परचम बैच है, वाई चार सौ छियालीस कोड लगा के आपको साढ़े चार सौ रुपये में मिल जाएगा एप्लीकेशन से। बट I prefer कि आप लोग महापैक लें, क्योंकि महापैक में आपकी डबल वैलिडिटी ऑन है, दो साल तक mts के जितने बैच टेस्ट सीरीज आएंगे वो सब कुछ इसमें आपको ऑलरेडी फ्री में मिलता रहेगा। बाय now पर क्लिक करेंगे, ये आपको सात सौ रुपये का दिखाई दे रहा है और यहाँ आप लोग कूपन कोड लगाएंगे वाई चार सौ छियालीस, वाई चार सौ छियालीस जैसे ही अप्लाई करेंगे तो आपको मात्र छह सौ रुपये में दो साल के लिए मिल जाएगा। मतलब पूरे साल का, एक पूरे साल का तीन सौ रुपये में पड़ेंगे परचम बैच भी मिलेगा। इसके आने, आगे आने वाले दो साल तक जितने mts के बैचेस होंगे उन सब की पीडीएफ, नोट्स, हैंड रिटन आपको सब कुछ इस बैच में प्रोवाइड कराया जाएगा। टेस्ट सीरीज इसमें आपकी सारी की सारी फ्री रहेंगी। तो I prefer कि भाई आप लोग ये महापैक ही लेंगे, ठीक है, क्योंकि भाई आपके लिए फ़ायदा यही है। ओके, तो चलिए भाई अभी आपका साढ़े चार बजे एक सेशन लगा हुआ है, उस सेशन को भी हम लोग अब आपका लाइव करते हैं। रेलवे वाले यदि कुछ बच्चे हैं तो उस सेशन को आप लोग जरूर ज्वाइन करेंगे। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।